आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम देखेंगे छत्तीसगढ़ जीएस के प्रश्नों का, जो कि cg PSC और सीजी व्यापम द्वारा एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे, जिसके लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे। ये जो प्रश्न है ये इम्पोर्टेंट प्रश्न है और इससे जुड़े इम्पोर्टेंट तथ्यों को भी देखेंगे। चलते हैं आज का यह टेस्ट सीरीज स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर शो हो चुके हैं और ये पहला प्रश्न है कि राजा चक्रधर सिंह की जन्मस्थली है। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? पहला दिया हुआ है सरायपाली, फिर जगदलपुर, फिर रायगढ़, फिर रायपुर। चार ऑप्शन दिया हुआ है, जिनमें से एक ऑप्शन सही है। वो कौन सा ऑप्शन सही है? अगर आप आंसर को जानते हैं तो आप एक नंबर डाल के ए बी सी जो भी आंसर है वो इस तरह से आप कमेंट कर सकते हैं। इसका सही आंसर हम आपको बता देते हैं। इसका जन्म स्थान है रायगढ़, ठीक है, रायगढ़ जिला, और 1905 अगर सन को कह दिया जाए तो ये सही है। रायगढ़ घराना से बिलोंग करते हैं राजा चक्रधर सिंह और ये कथक घराना, रायगढ़ जो का कथक घराना था वो बिलोंग करते थे। इन्होंने कथक कला को संरक्षण भी प्रदान किया था, तो इससे पूछा भी जाता है। इसके अलावा राय ये जो राजा चक्रधर सिंह थे, इन्हें 1936 में तबला वादन, तबला वादक था राजा चक्रधर सिंह, तो तबला वादन से प्रभावित होकर इन्हें संगीत सम्राट की उपाधि भी मिला हुआ है। अगर ये प्रश्न पूछ लिया जाए तो संगीत सम्राट की उपाधि भी मिला हुआ है। ठीक है, इतना ही रखते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पर शो हो चुके हैं और ये प्रश्न क्या है, तो ये प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे किसे कहा जाता है? छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप आंसर जानते हैं तो आप सीधे दूसरे प्रश्न का ये आंसर होगा ऐसे करके कमेंट कर सकते हैं। चलते हैं, इसका आंसर हम आपको बता देते हैं। छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे कहा जाता है, यहाँ पर लिखा हुआ है जो डी ऑप्शन शहीद हनुमान सिंह, इसे ही छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे कहा जाता है। आखिर इसे छत्तीसगढ़ का मंडल मंगल पांडे क्यों कहा जाता है? इन्होंने 18 जनवरी, ठीक है, 18 जनवरी अट्ठारह एक अट्ठारह सौ अंठावन को अंग्रेज अधिकारी सर्जेंट सिडवेल की हत्या कर दिया था। इन्होंने किसकी हत्या की थी? सर्जेंट सार्जेंट सिडवेल की हत्या की थी 18 जनवरी अट्ठारह सौ अंठावन को। और ये जो आंदोलन था ये अट्ठारह सौ सत्तावन की हनुमान सिंह के नेतृत्व में जो ओवरऑल भारत में किया था, उसी के सपोर्ट में इन्होंने भी ये किया था और उसकी हत्या कर दिया था। इसके अलावा इनके सत्रह साथियों को भी, ठीक है, ये भी पूछ लिया जाता है, इनके सत्रह साथियों को भी बाईस जनवरी अट्ठारह सौ अंठावन को फांसी दे दी गई है, ठीक है। और ये ब्रिटिश सेना में रायपुर में, ठीक है, ब्रिटिश सेना में रायपुर में तीसरी बटालियन में, ये भी पूछ लिया जाता है, तीसरी बटालियन में मैगजीन लश्कर के पद पर ये पदस्थ थे हनुमान सिंह, ठीक है, मैगजीन लश्कर के पद पर पदस्थ थे। ये भी इंपॉर्टेंट तथ्य बनते हैं, ये भी आप याद रखें। हनुमान सिंह कभी पकड़ाए नहीं थे, ठीक है, ये पक, लेकिन पकड़े नहीं गए, ये भी प्रश्न एक बार पूछा जा चुका है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। आज का तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर शो हो चुके हैं और ये प्रश्न है कि हबीब तनवीर का संबंध किस विधा से है। हबीब तनवीर के बारे में थोड़ा सा यहाँ पर जानकारी भी दे देते हैं। अगर आप आंसर जान रहे हैं तो आप चारों ऑप्शन में से जो इसका सही आंसर है उसको आप कमेंट कर सकते हैं। हबीब तनवीर का संबंध है, हम आंसर बता देते हैं। ए इसका सही आंसर होगा रंगमंच सही आंसर है। अब चलते हैं इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को भी देख लेते हैं। हबीब तनवीर का संबंध रायपुर जिला से है, अगर कहीं पूछ लिया जाए तो ये रायपुर जिला से बिलोंग करते थे और ये गीतकार, पटकथा लेखक और इन्हें पद्म भूषण भी मिला हुआ है, ठीक है। पद्म भूषण कब मिला है तो पद्म भूषण दो हज़ार दो में मिला है और पद्मश्री कब मिला है तो पद्मश्री उन्नीस सौ तिरासी में मिला है। ये भी अगर पूछ लिया जाए तो इम्पोर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा सबसे ज़्यादा चर्चित क्वेश्चन है इसके हबीब तनवीर से कि ये रंगमंच कलाकार है और इसकी जो एक संस्था था वो था नया थिएटर, इसे पूछा जाता है, नया थिएटर पूछा जाता है। ये उन्नीस सौ उनसठ में बना था। इसके अलावा एक और था हिंदुस्तान थिएटर, जो कि उन्नीस हिंदुस्तान थिएटर उन्नीस सौ चौवन में बना था। ये दोनों को पूछा जाता है कि हिंदुस्तान थिएटर और नया थिएटर का जो गठन किया गया था वो किसके द्वारा गठन किया गया था, तो ये एक बार पूछा भी जा चुका है जो हम आपको बता रहे हैं, ये व्यापम द्वारा पूछा गया था। और इनकी एक रचना है वो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है, चरणदास चोर, ठीक है। तो ये चलते हैं अगले प्रश्न पर। यहाँ पर चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर शो हो चुके हैं और यह प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ राज्य की राजकीय पक्षी है। तो छत्तीसगढ़ राज्य की राजकीय पक्षी चार ऑप्शन दिया हुआ है, इनमें से जो सही आंसर है वो आप कमेंट कर सकते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। चलते हैं राजकीय पक्षी के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको भी दे देते हैं। छत्तीसगढ़ का राजकीय पक्षी है पहाड़ी मैना, ठीक है।
पहाड़ी मैना या इसे हिल मै हिल मैना भी कहा जाता है। अगर हम देख ले तो हिल मैना भी कहा जाता है। इसकी घोषणा 2001 में की गई है। कब की गई है? तो 2001 में की गई है। और पहाड़ी मैना का संरक्षण किया जाता है कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान। ये भी पूछ लिया जाता है कि पहाड़ी मैना का संरक्षण कहाँ किया जा रहा है, तो कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में किया जा रहा है, जो कि बस्तर जिले में है। ठीक है, जो कि बस्तर जिले में है। तो ये इंपॉर्टेंट तथ्य हैं और इससे कई सारे प्रश्न भी बने हुए हैं, तो उसको भी हमने आपको इसमें क्लियर कर दिया है। ये प्रश्न पूछा जा चुका है व्यापम द्वारा 2017 में, cg PSC द्वारा 2014 में दो बार पूछे जा चुके हैं। यहाँ पर अगला आ चुका है कि बस्तर टाइगर भी कहा जाता है। अगला पांचवा प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ के किस नेता को बस्तर टाइगर भी कहा जाता है? तो इसका सही आंसर क्या है? अगर आप पांचवें प्रश्न का सही आंसर जान रहे हैं तो आप पाँच नंबर लिख के कमेंट कर सकते हैं। चलते हैं, इसका सही आंसर हम आपको बता देते हैं। इसका सही आंसर है पहला ऑप्शन महेंद्र कर्मा। महेंद्र कर्मा कांग्रेस पार्टी से हैं और इन्हें बस्तर टाइगर कहा जाता है। महेंद्र कर्मा द्वारा 2005 में सलवा जुडूम नामक संस्था की स्थापना भी किया गया था, जिसे पूछा भी जा चुका है। तो इतना ही रखते हैं, चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आ चुका है यहाँ पर और ये छठवां प्रश्न है। और ये क्या प्रश्न है को छत्तीसगढ़ी फिल्म के प्रथम निर्माता कौन थे? ठीक है, छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ फिल्म में फिल्मों के प्रथम निर्माता कौन थे? अगर आप इसका आंसर जानते हैं इस प्रश्न का तो आप आंसर कमेंट कर सकते हैं। हम चलते हैं, आपको इसका आंसर बताते हैं। इसका सही आंसर होगा जो बी ऑप्शन ये वो है मनु नायक इसकी। छत्तीसगढ़ का पहला फिल्म क्या था अगर पूछ लिया जाए तो छत्तीसगढ़ का पहला फिल्म है कही देवी संदेश, जिसके जो निदेशक हैं प्रथम फिल्म निर्माता हम कहते हैं निर्माता, ये निर्माता कहें या निदेशक कहें तो ये निर्देशक और निर्माता है मनु नायक। ठीक है, और ये कब बना था फिल्म तो 1965 में बना था। एक बार ये भी पूछा जा चुका है कि इसमें जो गीतकार थे वो कौन था, तो हनुमंत नायडू था गीतकार, ये भी पूछ लिया गया है। गीतकार कौन था? हनुमंत नायडू, इसे भी पूछ लिया जाएगा गया है। अगर छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ी फिल्म दूसरा कह दिया जाए तो वो क्या है? छत्तीसगढ़ का दूसरा फिल्म तो घर द्वार है। अगर पहला रंगीन फिल्म बोला जाएगा जाएगा तो मोर छुइया भुइयां पहला रंगीन फिल्म है, जिसके जो निर्माता है वो तो शिवदयाल जैन थे, लेकिन जो निर्देशक थे वो मनु नायक था। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ का जो आकृति है वो किस प्रकार है? छत्तीसगढ़ राज्य की आकृति किसके समान दिखाई देती है? चार ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया हुआ है, जो कि दरियाई घोड़ा, मछली, सांप, उपरोक्त में से कोई नहीं। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है?
तो इसका सही आंसर है पहला ऑप्शन, ठीक है, जिसे एक समुद्री घोड़ा भी कहा जाता है। अगर समुद्री घोड़ा बोल दिया जाए तो भी सही है, सी हॉर्स या हिप्पोकैम्पस कहा जाए तो ये सही आंसर होगा। अगला प्रश्न भी आ चुका है आपके स्क्रीन पर कि दिया सलाई उद्योग कहाँ स्थापित किया गया है। तो इस सातवें प्रश्न का सही आंसर है दिया सलाई उद्योग की स्थापना बिलासपुर में किया गया है और बिलासपुर को छत्तीसगढ़ का शिवा काशी कहा जाता है, इसलिए इम्पोर्टेंट है। बिलासपुर को छत्तीसगढ़ का शिवा काशी कहा जाता है। दिया सलाई उद्योग कहने का अर्थ है कि माचिस उद्योग, एक तरह से, जो कि दिया सलाई सेलम सेमल वृक्ष की लकड़ी से बनाया जाता है, ठीक है। माचिस का जो तिल्ली में जो लकड़ी रहता है, तिल्ली तो अलग बात है, दिया सलाई हम बोलते हैं, तिल्ली नहीं, उसमें जो लकड़ी रहता है वो सेमल वृक्ष से प्राप्त होता है और उससे ही माचिस उद्योग को, दिया सलाई उद्योग को बढ़ावा मिलता है। तो यह है बिलासपुर में, यह छत्तीसगढ़ का शिवा काशी कहा जाता है। मिनी स्टील प्लांट स्थापित है रायपुर में, पहला ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं और ये प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ राज्य का प्रथम सॉफ्टवेयर पार्क कहाँ स्थापित किया गया है? तो पहला सॉफ्टवेयर पार्क कहाँ स्थापित किया गया है? ये स्थापित किया गया है भिलाई में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। इसके बाद अगला प्रश्न आ चुका है कि छत्तीसगढ़ में पंचायती राज व्यवस्था का स्वरूप है। छत्तीसगढ़ में कौन सी राज व्यवस्था चल रहा है? तो छत्तीसगढ़ में त्रिस्तरीय राज व्यवस्था चल रहा है। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगर हम ग्रामीण स्तर पर बात करेंगे तो जिला पंचायत, फिर जनपद पंचायत, फिर ग्राम पंचायत। अगर हम शहरी आधार पर देखा जाए तो नगर पंचायत, फिर नगर पालिका, फिर नगर निगम। तो ये तीन चल रहे हैं, तीन स्तरीय चल रहा है छत्तीसगढ़ में। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन यहाँ पर आया हुआ है और ये प्रश्न देख सकते हैं। ये प्रश्न है कि सलवा जुड़ूम की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो हमने अगर आपको वीडियो पूरा वॉच किए होंगे तो आपको इसका आंसर पहले से ही पता होगा कि सलवा जुड़ूम की शुरुआत 2005 में हुआ था, बस्तर में हुआ था और महेंद्र कर्मा द्वारा प्रारंभ किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं। ये प्रश्न है कि इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर की स्थापना कब हुई है? ठीक है, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर की स्थापना कब हुई है? इसका आंसर अगर आप जा रहे हैं तो आप सीधे कमेंट कर सकते हैं आंसर को। और चलते हैं इसके बारे में आंसर हम आपको बता ही देते हैं। इसकी स्थापना 20 जनवरी, ठीक है, 20 जनवरी अगर सन कहें तो उन्नीस सौ सतासी में, अर्थात डी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा, हुआ था। ठीक है, इसकी स्थापना। और इसकी स्थापना कहाँ पर किया गया है तो वो आपको पता चल गया, रायपुर में किया गया है। ठीक है, रायपुर में किया गया है उन्नीस सौ सतासी में। और इस कृषि महा कृषि महाविश्वविद्यालय से संबंधित 40 महाविद्यालय हैं, ठीक है, 40 कॉलेज हैं, जिसमें 15 निजी कॉलेज हैं और 25 शासकीय कॉलेज हैं, ठीक है। ये कॉलेज है, हम आपको कॉलेज बता रहे हैं। एक बार क्रम से जमाने के लिए पूछा गया था कि कौन सा कॉलेज कहाँ है, तो गुंडाधुर अगर कृषि कॉलेज पूछ लिया जाएगा तो यह है जगदलपुर में। अगर राजमोहिनी देवी कृषि कॉलेज पूछ लिया जाए तो यह है सरगुजा में। और बैरिस्टर छेदीलाल ठाकुर छेदीलाल पूछ लिया जाए तो यह है बिलासपुर में। इन तीनों को ज़्यादातर पूछा जाता है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न भी पंडवानी से जुड़ा हुआ ये प्रश्न है कि भारत सरकार द्वारा पंडवानी गायिका तीजन बाई को पद्म भूषण सम्मान से किस वर्ष सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर क्या है कि पद्म भूषण कब दिया गया है। ऑप्शन में जो दिया हुआ है ये सभी ऑप्शन गलत है। पद्म भूषण 2003 में दिया गया है, ठीक है। पद्म भूषण 2003 में दिया गया है, जो कि ऑप्शन में नहीं है। तो इस तरह के प्रश्न डिलीट होते हैं। अब देख लेते हैं कि पंडवानी गायिका जो तीजन बाई है उन्हें कब क्या सम्मान मिला है। उन्हें तीनों सम्मान मिला जा चुका है। सबसे बड़ा सम्मान होता है विभूषण, पद्म विभूषण होता है, फिर भूषण होता है, पद्म फिर श्री होता है। तो अगर तीनों को हम जमा लें तो पद्म जो भूषण सम्मान है, सॉरी पद्म विभूषण सम्मान है वो दो हज़ार उन्नीस में मिला है विभूषण, और 2003 में मिला हुआ है पद्म भूषण जो ये सम्मान है, और पद्मश्री मिला हुआ है उन्नीस सौ सतासी ए ऑप्शन में। तो यहाँ पर क्वेश्चन टाइप करने में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, तो ये तीनों सम्मान मिला हुआ है उन्नीस सौ सतासी में पद्मश्री मिला हुआ है। ये अगला प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ बेरोजगार बेरोजगार संघ का नाम बदलकर अखिल भारतीय छत्तीसगढ़ बेरोजगार संघ किया गया, ये किया गया 2000 में किया गया है। इसका भी ऑप्शन सही आंसर होगा। इसके बाद अगला आ चुका है कि छत्तीसगढ़ आंचल की प्रथम महाविद्यालय छत्तीसगढ़ महाविद्यालय की स्थापना कब हुई, ठीक है। इसकी स्थापना कब की गई अगर आप जानते हैं तो आप सीधे आंसर कमेंट कर सकते हैं। इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है, 1920, 1924, 1930, 1938। इसका सही आंसर है डी ऑप्शन 1938। इसकी स्थापना 13 जुलाई को किया गया था। 13 जुलाई 1938 को इसकी स्थापना की गई थी, जिसमें सबसे ज़्यादा योगदान था जे योगानंद, ठीक है, जे योगानंद का योगदान था और यही इनके प्रथम प्राचार्य बने थे इस महाविद्यालय का। और इसकी स्थापना कहाँ की गई, तो इसकी स्थापना रायपुर में की गया था, रायपुर में किया गया था, ठीक है। यह छत्तीसगढ़ का प्रथम महाविद्यालय है। और चलते हैं अगले प्रश्न पर, रायपुर शहर की स्थापना कब हुई?
इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है। रायपुर शहर की स्थापना कब हुई? सोलह सौ उन्यासी, अट्ठारह सौ अट्ठारह, अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ चौंसठ, चार ऑप्शन दिया हुआ है। इनमें से चारों ऑप्शन गलत दिया हुआ है कि रायपुर शहर की स्थापना कब हुई। तो रायपुर शहर की जो स्थापना हुई है तेरह सौ अस्सी से चौदह सौ ईस्वी के मध्य हुआ है, जो कि ऑप्शन में नहीं है। रायपुर शहर की स्थापना राम रामचंद्र देव द्वारा किया गया था और अपने पुत्र ब्रह्मदेव राय के नाम पर ही इसका नाम रायपुर पड़ा था, जो कि ऑप्शन में ही नहीं दिया गया है। ठीक है, तो इसे कई प्रश्न हमने टाइप कर लिए हैं जिसमें ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। आपको डाउट नहीं करना है, आपको सारे प्रश्न क्लियर रखने हैं। अगला प्रश्न है कि रायगढ़ में जूट उद्योग किस स्थान पर है? सॉरी, छत्तीसगढ़ में जूट उद्योग किस स्थान पर है? तो इसका आंसर हो जाएगा रायगढ़। हमने पहले ही आंसर आपको बता दिया था कि रायगढ़ में जूट उद्योग किस स्थान पर है, ये से पूछ लिया था। तो आंसर आपको इस तरह से नहीं लगाना है, ऐसे लगाना है छत्तीसगढ़ में जूट उद्योग किस स्थान पर है, तो आपको रायगढ़ आंसर इसका लगाना है। यह प्रश्न डबल आ गया और बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ की प्रथम छत्तीसगढ़ी फिल्म है। तो हमने आपको बताया छत्तीसगढ़ की प्रथम फिल्म है कही देवे संदेश, जिसके निदेशक कौन, निर्माता कौन थे, हमने आपको बताया कि मनु नायक है और ये उन्नीस सौ पैंसठ में बना था। और छत्तीस पहला छत्तीसगढ़ी रंगीन फिल्म है मोर छुइया भुइयां। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पर आ चुका है आपके स्क्रीन पर और जल विद्युत परियोजना से जुड़ा ये प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ के प्रथम जल विद्युत केंद्र हसदेव बांगो बांध की स्थापना कब हुई है? ठीक है, तो इसकी स्थापना कब की गई है, इसका सही आंसर क्या है? तो इसका चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आप जानते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। इसका सही आंसर है बी ऑप्शन उन्नीस सौ सड़सठ में। यहाँ पर जो प्रथम जल विद्युत केंद्र बनाया गया है ये तो बाद में बनाया गया, जल विद्युत परियोजना उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में बनाया गया है, लेकिन इस बांध की स्थापना पूछा हुआ है तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। ठीक है, और ये कहाँ पर है? तो ये कोरबा जिला में है। और किस नदी पर है? तो हसदेव नदी पर, नाम में ही जुड़ा हुआ है, हसदेव नदी पर बांगो नामक स्थान पर बनाया गया है। और इसे इसका नामकरण जो किया गया है इस बांध का, वो किसके नाम पर किया गया है? तो हमने आपको बता दें, मिनी माता हसदेव बांगो बांध परियोजना एक साथ अगर आप पढ़ेंगे तो आप कभी नहीं भूलेंगे कि मिनी माता के नाम पर रखा गया है। तो इस तरह से आप पढ़ेंगे। ठीक है, उन्नीस सौ सड़सठ में बना हुआ है, हसदेव नदी पर है। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो सतासी मीटर ये ऊंचाई है और छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा ये बांध है, जिसका सिंचाई का क्षमता जो है चार लाख बीस हजार हेक्टेयर के लगभग है। ठीक है, इससे लगभग नौ सौ नौ नौ सौ उन्नीस ग्राम लाभान्वित होते हैं। यह छत्तीसगढ़ का प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना है। इसे भी पूछा जा चुका है कि यह छत्तीसगढ़ का प्रथम बहुउद्देशीय नदी परियोजना है। अगला है यहाँ पर श्रेय कब जाता है? तो फल में से जुड़े हमने दो से ज़्यादा प्रश्न ला चुके हैं। इस प्रश्न का आंसर क्या होगा? मनु नायक प्रश्न आंसर होगा।
ये अगला प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले से कितने जिले की सीमाएं लगती है। ठीक है, छत्तीसगढ़ का जो रायपुर है वो कितने जिले की सीमाओं को स्पर्श करता है, ये पूछ लिया गया है। तो चलते हैं, इसका भी आंसर हम यहाँ पर आपको क्लियर कर देते हैं कितने जिले स्पर्श करते हैं रायपुर को। अगर हम रायपुर को देख लिया जाए तो इस तरह से मैप बनाते हैं एक, तो अगर ये रायपुर है तो ये कौन कौन से जिला स्पर्श करते हैं। ये देखिए, इधर से महासमुंद स्पर्श करता है, इधर से बलौदाबाजार स्पर्श करता है, इधर से बेमेतरा स्पर्श करेगा रायपुर को, इधर से दुर्ग और इधर से ये धमतरी। तो कितने ज़िले हो जाएंगे? अगर इतने स्पर्श करेंगे तो पाँच हो जाएंगे। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। छत्तीसगढ़ के कितने ज़िले से होकर कर्क रेखा गुजरती है? जब हमने क्वेश्चन टाइप किया तो इतना ज़्यादा सोचा नहीं था कि कर्क रेखा कितने जगहों से होकर गुजरेगी। पहले जो गुजरता था वो तीन जगहों से होकर गुजरता था, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, ये सभी आएगा। वर्तमान में मनेंद्रगढ़ जिला बन चुका है, तो चार जगहों से हम लेंगे आंसर। छत्तीसगढ़ की आकृति क्या है? तो समुद्री घोड़ा के समान है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। तो ये हमने प्रश्न लिए थे। अगर प्रश्न आपको अच्छा लेवल का लगा होगा तो आप कमेंट एक बार अपना फीडबैक जरूर दें। जय हिंद, मिलेंगे अगले वीडियो पर।